तो गूर्ण यहां कि लाए पाप प्लेस अनीम्ल और थिंग्स बंड मतलब किसी वी एक परसंड के लिए प्लेस के लिए और अनीमल और तिंग्स के लिए तुब अब हम देखते हैं जैसे for example boy तो one boy तो boy लिखेंगे और बहुत सारे boy तो boys लिखेंगे उसमें हम s add कर देंगे तो bird का birds, town का towns, flower का flowers, मतलब किसी भी one चीज के लिए एक चीज के लिए उसमें केवल एक ही word आता है और many के लिए उसमें हमको s या yes लगाना पड़ता है तो वो many हो जाता है मैंसे बहुत सारे many में बहुत सारे हो जाते हैं तो हम इसकी exercise देखते हैं write words in the blank to show many just add as to the given verse मतलब हमको इसमें s लगा के उसको many बनाना है बन को तो यहाँ पे first picture में आपको books देख रही है तो books first picture में book देख रही है और उसके बाद books बहुत सारी books देख रही है तो book का many क्या हुआ books बी डबलो के s books यह देखो star star का इसमने s add कर दिया तो s t a r s stars third picture देखो tree tree देख रहा है न तो tree tree में अगर हम s add कर देंगे तो trees t r s trees dog तो dog का यहाँ पे देखो कितने सारे dogs देख रहे है तो d o g s dogs fifth picture में देखो egg तो यहाँ पे कितने सारे eggs हैं तो e double g s eggs हम को इसमें s add करना है pen का pens p e n s pens ring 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 का rings r i n g s rings next picture देखो bulb b u l b bulb bulb का bulbs b u l b s तो bun means क्या होता है एक और many में बहुत सारे हम उसमें s या e s लगा के हम उसको many बनाते हैं बहुत सारे तो इसमें आपको समझ में आया book का books बनाना स्टार का इस तरह से हमको many बनाने हैं तो इस तरह से हमको one और many वाला chapter समझ में आ गया okay thank you students